दोस्तों, पिछला वीडियो जो मैंने हज रजिस्ट्रेशन का बनाया था, उसको लैपटॉप वर्जन, कंप्यूटर वर्जन के हिसाब से बनाया था। तो उसमें काफ़ी लोगों के सवाल थे कि भाई ये समझ में नहीं आ रहा है, mobile के हिसाब से बताइए, क्योंकि दोनों का फंक्शन थोड़ा सा अलग होता है। तो कल चूँकि मैंने पहले वो वीडियो पहले के हिसाब से बना दिया था और अब चूँकि नई वेबसाइट आई, वेबसाइट अपडेट होकर आई है और इसलिए वो ओपन भी नहीं हो रही थी, आज वो ओपन हुई है, तो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आप जाएंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से वहाँ ओपन वाला भी ऑप्शन आ सकता है या ये डायरेक्ट भी ओपन हो जाता है। तो मेरे यहाँ ओपन वाला ऑप्शन आता है, तो यहाँ अब ये क्रोम वाला ऑप्शन आया, तो क्रोम पर मैं क्लिक करूँगा और उसके बाद जस्ट वन पर क्लिक कर दूँगा, तो सीधे मैं इस वेबसाइट पर आ जाऊँगा। और यही वेबसाइट है हज और मिनिस्ट्री ऑफ उमरा की, यहीं से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, ऊपर ये अभी अरबी में आ रहा है, ये ट्रांसलेट होकर इंग्लिश में आ तो गया है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इसलिए ऊपर जो तीन डॉट बने हुए हैं वहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखें नीचे इंग्लिश का ऑप्शन है, तो मैं यहाँ पर इंग्लिश पर ही क्लिक कर दूँगा। तो इंग्लिश पर क्लिक करने के बाद में अब हमारे सामने हमारी वेबसाइट जो है इंग्लिश में आ गई है। अब यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन है, आप यहाँ पर देखेंगे रजिस्टर वाला, ये रजिस्ट्रेशन वाला ऑप्शन है, तो यहीं पर हमें क्लिक कर देना है। रजिस्ट्रेशन शुरू करने से पहले आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर के बारे में बताना ज़रूरी समझता हूं, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और आप कहेंगे कि भाई हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं हुआ, तो मैं आपको बताता चलूँ कि रजिस्ट्रेशन आपका तीन दिनों में कंप्लीट होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले आज तीन जिलकादा है और यहाँ पर एक लिखा हुआ है एक दो तीन स्टेप आज कंप्लीट होंगे। आज आपका टर्म्स एंड कंडीशन चेक किया जाएगा, आपकी एप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन चेक की जाएगी और उसके बाद में ये चेक किया जाएगा कि क्या आप हेल्थी तौर पर, मेडिकली तौर पर हज के लिए फिट हैं। उसके बाद तेरह जिलकादा को, यानी आज से दस दिनों के बाद आपका रजिस्ट्रेशन जो है कंप्लीट होगा। और फिर तेरह से पंद्रह जिलकादा के बीच में आपको जो आपने पैकेज अभी चूज़ करेंगे यहाँ पर, उस पैकेज का पेमेंट यानी रिजर्वेशन और पेमेंट करने का ऑप्शन आपको पंद्रह जिलकादा को होगा। यानी आज तीन जिलकादा है, आज से बारह दिनों के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो पूरी तरह से कंप्लीट होगा। तो उम्मीद है आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। और अब शुरू करते हैं रजिस्ट्रेशन। तो हमने इंग्लिश में करने के बाद में इसको रजिस्टर पर क्लिक किया। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको इस तरह से तमाम शर्तें, कानून जो बताए गए थे, जो पिछले वीडियो में आपको डिटेल में बता चुका हूँ, सारी चीज़ें मैंने बहुत आराम से पिछले वीडियो में आपको समझाई थी, इसमें वही सारी चीज़ें हैं। तो इसको मैं यहाँ पर स्किप कर दूंगा। आपको रूल और नियम कानून वगैरह के बारे में जानना है तो आप मेरा पिछले वीडियो देख सकते हैं। तो इसको मैं जल्दी जल्दी स्क्रॉल करके ऊपर और नीचे ले जाता हूँ। आपको यहाँ पर I agree वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है I agree पर। I agree पर क्लिक करने के बाद में आप पहुँच जाएंगे इस पेज पर। यहाँ पर देखें आप, और यहाँ आपको ऊपर अपनी आईडी डालनी है, यानी इकामा नंबर। तो यहाँ पर हम अपना इकामा नंबर डाल देंगे और इकामा नंबर के बाद ही तुरंत डेट ऑफ बर्थ वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको नीचे जहाँ डे लिखा हुआ है वहाँ पर डे पर आप क्लिक करेंगे तो तमाम तारीखें आ जाएंगी। अपनी तारीख चूज़ करें।
मंथ पर क्लिक करेंगे तो तमाम मंथ आ जाएंगे, बारह महीने, तो आप उसमें से अपना महीना चूज़ करें। उसके बाद ईयर आएगा तो ईयर में आप अपनी डेट ऑफ बर्थ की ईयर चूज़ कर लें। और उसके बाद में नीचे है रेसिडेंट सिटी, यानी आप किस सिटी से आ रहे हैं, तो वहाँ पर आप क्लिक करके आप ढूंढ सकते हैं कि आप किस सिटी से आ रहे हैं। और सबसे आसान तरीका है ऊपर जो सर्च बॉक्स है उसमें आप अपनी सिटी लिख दें तो आपकी सिटी आपके सामने इस तरह से आ जाएगी। तो यहाँ ये सबसे आसान रहता है, मैंने वही किया है, मैंने लिखा और उसके बाद में वो सिटी आ गई, उसको चूज़ कर लिया। और उसके बाद में नीचे है कैप्चर कोड, तो जो नीचे कैप्चर कोड दिख रहा है उसको उसके ऊपर वाले कॉलम में आप सेम सेम डाल दें और कैप्चर कोड डालने के बाद सबमिट पर क्लिक कर दें। सबमिट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको अपना mobile नंबर डालना है। आपका कंट्री कोड पहले से ऊपर पड़ा रहेगा, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। नीचे mobile नंबर है और mobile नंबर ध्यान रहे उसमें लिखा है पहले आपको जीरो नहीं लगाना है, यानी जीरो के बाद जो फाइव से आपका नंबर शुरू होता है तो फाइव से यहाँ पर शुरू करें, वो नंबर आप यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद सेंड रिक्वेस्ट पर क्लिक कर दें। तो सेंड रिक्वेस्ट पर जब क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक ओटीपी आएगा हमारे नंबर पर, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। वो ओटीपी यहाँ पर डालने के बाद नीचे कंफर्म पर क्लिक कर देना है। कंफर्म पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरह से ये पेज आएगा। तो यहाँ पर देखें फेचिंग डाटा दिखा रहा है, नीचे दिखा रहा है वैलिडेटिंग इन्फॉर्मेशन, तो रिक्वेस्ट स्टेटस, तो हमारा रिक्वेस्ट जो है वो सबमिट हो गई है सक्सेसफुली, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और रिक्वेस्ट आईडी भी दिखा रही है और उसके बाद दिखा रहा है इंग्लिश में लिखा हुआ है, जिसका मतलब है कि अगर आपका हेल्थ क्राइटेरिया अभी यानी आपका डाटा जो है आपका आईडी नंबर, फ़ोन नंबर वगैरह मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से मैच किया जाएगा और जब आपका सारा डाटा मैच हो जाएगा, यानी इम्यूनिज़म वाली यानी वैक्सीन वाली सारी शर्तें अगर आपकी पूरी हो जाती हैं, आपको क्रोनिक डायसिस नहीं है, आप मेडिकली फिट हैं, तब आपको आपके पेमेंट का पोर्टल दिया जाएगा, यानी आपको पेमेंट करने के लिए कहा जाएगा और जो पैकेज आप यहाँ पर चूज़ करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो तीन पैकेज आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर देखें तो मैं अभी आपको ये वाला पैकेज आपने पहले वाला देखा था सोलह हज़ार वाला, और उसके बाद सबसे नीचे वाला मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये बारह हज़ार एक सौ तेरह रियाल का है। और ध्यान रहे इसमें किसी में भी VAT शामिल नहीं है, VAT पंद्रह परसेंट जुड़ेगा तो तकरीबन ये दो हज़ार रियाल इसमें सारे पैकेजेस में और हो जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से जो चाहें वो चूज़ करके यहाँ पर अभी छोड़ दें। और आज से बारह दिनों के बाद, जैसे कि मैंने शुरू में ही सारी चीज़ें बता दी, तो आपके पास मैसेज के ज़रिए एक लिंक दिया जाएगा जहां से आप अपना पैकेज चूज़ करेंगे और वहां पर अपना पेमेंट भी कर सकेंगे। तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूं और जैसे ही इस तरह के मैसेजेस आएंगे तो मैं आपको ज़रूर वीडियो के ज़रिए बताने की कोशिश करूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखें।